हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तुलसी कॉमिक्स में अंगारा सीरीज की अगली कॉमिक्स MAHAYODDHA ANGARA, जो कि अंगारा और कोहरे का प्रेत का मतलब प्रेत की आ, आगे की कहानी है। MAHAYODDHA ANGARA, जानवरों का मसीहा अंगारा की खूंखार प्रदेश, पता नहीं क्या लिखा हुआ है। अमेजन घाटी की घाटी में इसे अपना पुराना दुश्मन चार्ली मिल जाता है, जो अपने आ, सरदार या हाँ टुम्बा की खोपड़ी पर सौ नरबली चढ़ाकर उसे जीवित करना चाहता है। टुम्बा का खात्मा अंगारा ने किया था। ठीक समय पर अंगारा स्वामी बलबी को रोक देता है और चार्ली प्रिंस टुम्बा की खोपड़ी लेकर फरार हो जाता है। अब आगे पढ़िए। प्रिंस टुम्बा, तुम अंगारा को खत्म करना चाहते थे, तुमने मुझे भी इसी काम पर लगाया था, लेकिन अंगारा ने तुम्हें मार डाला और मैं भी उसे खत्म ना कर सका। ऐ मेरे, हे मेरे आका, मैं तुम्हारी मौत का बदला अंगारा से जरूर लूंगा, किंतु उसे मेरी शक्तियों का राज मालूम हो गया, इसलिए मैं उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अंधेरे में मेरी सारी शक्तियां खत्म हो जाती हैं, सूर्य की एनर्जी प्राप्त करके ही मैं युद्ध कर सकता हूँ। अब तुम ही बताओ मेरे आका, अगर अंगारा को आकाश से पटकता पट, पटकता हूं तो कमबख्त जटायु उसे जमीन पर गिरने से पहले पकड़ लेता है। समुद्र पर डुबोकर आता हूं तो वेलरानी उसकी मदद को आ जाती है। अब बताओ कैसे उसका खात्मा करूं? अब मेरी समझ में नहीं आता आका कि किस तरह उससे अपने उससे तुम्हारी मौत का बदला लूं। जादूगर कीमा सौ कुंवारी लड़कियों की बलि चढ़ाकर तुम्हें जिंदा करना चाहता था, मगर अंगारा वहां भी आ धमका और सब चौपट हो गया। तभी डम डमा डम डम है, ये आवाजें कैसी? कहीं अंगारा यहां भी तो नहीं आ धमका? ओह, ये तो रेड इंडियन है, जरूर किसी उत्सव में जा रहा है। जीतेगा भाई जीतेगा, हमारा सरदार जीतेगा। जुलूस एक बस्ती में पहुंच गया। आज फैसला होगा कि शिवा के बेले में कांपा जाति की सरदारी कौन करेगा। कांपा के पांचों कबीले के पांचों सरदार यहां पर आ जाएं। मैं तुम्हारी जाति का सबसे बड़ा हो जाऊं, मुझे प्रणाम करो। प्रणाम। तुम पांचों में से एक चुना जाएगा और इसका फैसला अखाड़े में होगा। पांचों में से जो जीता जीत जाएगा उसके सिर पर सरदारी का ताज रखा जाएगा। चार्ली भी वहां पहुंचा। मेले में क्या हो रहा है? खोपड़ी वाले बौने आजा, मारा ल... नारा लगा, सरदार हमारा जीतेगा, जीतेगा भाई जीतेगा, सरदार हमारा जीतेगा। लेकिन हमारा सरदार हार गया तो? खोपड़ी वाले बौने, पिछले दो साल से हमारा सरदार ही जीतता आ रहा है। अखाड़े में जंग का ऐलान हो गया। तुम दोनों में से जो यह भाला उठाकर अखाड़े के घेरे से निकलेगा उसे विजयी माना जाएगा। उसके बाद उसका मुकाबला तीसरे सरदार से होगा।
अंतिम मुकाबला सरदार नीमा और चीमा के बीच होगा। नीमा हमारा सरदार है ना? हाँ वही जीतेगा। नीमा और चीमा के बीच मुकाबला शुरू हो गया एक पेड़ पर। मुझे चीमा को जिताना है। नीमा की आँखों पर सूरज की रोशनी की चकाचौंध पहुंचाता हूँ। उफ, ये तो बेमानी हो रही है। कोई रोशनी फेंक रहा है। यह जंगली धोखा खा सकते मगर चार्ली नहीं। चीमा जीत गया, चीमा जीत गया। निसंदेह चीमा बहादुर है, लेकिन चीमा को ताज पहनाने से पहले अगर तुम में से कोई चीमा से लड़ना चाहे तो सामने आए। मैं लड़ूँगा चीमा से। इस खोपड़ी वाले बौने की शामत आ गई। ठीक है, इसे भी मौका दिया जाए। चार्ली और चीमा अखाड़े में आ गए। तेरे दूध के दांत टूट गए या नहीं? मैं फूंक मार दूँगा तो तू उड़ जाएगा। और मैं तुझे उसी पेड़ पर टांग कर आऊँगा जहाँ शीशा चमकाने वाला बैठा है। जूम जूम। चीमा को पेड़ पर रखकर चार्ली वापस अखाड़े में आया और हुर्रे! चीमा बेमानी से जीता है। सबूत उस पेड़ पर है, जहाँ मैं चीमा को लटका कर आया हूँ। इसलिए इस ताज का वास्तविक हकदार नीमा है। यह बौना तो बहुत ताकतवर है, कोई जादूगर मालूम पड़ता है। कहीं ऐसा ना हो कि एक दिन ये मेरी जगह तैयार है। इसका किस्सा भी खत्म करना ज़रूरी है। ठीक है, नीमा को ताज पहनाया जाए, परंतु तुम किस कबीले से हो? मैं तुम्हारे किसी कबीले का नहीं हूँ। तो फिर तुमने हमारी परंपरागत रस्मों में टांग अड़ाने की ज़रूरत कैसे की? अगर कोई अजनबी हमारे मामलों में दखल देता तो उसकी सजा एक ही है, मौत। गिरफ़्तार कर लो इस बौने को। तू मुझे क्या पकड़ेगा? मैं ही तुझे पकड़कर कहीं फेंक देता हूँ। आकाश में बहुत ऊंचाई पर जाकर चार्ली ने ओझा को छोड़ दिया। अब यहाँ से गिरने के बाद अपनी जान बचा सके तो बचा लेना। आ! चार्ली वापस लौटा। वह आ रहा है, जादूगर है, देवता है। अगर तुम लोग कहते हो तो मैं चला जाता हूँ। नहीं, तुम आज से आज से तुम हमारे ओझा हो। चार्ली पाँच कबीलों का ओझा बन गया। बेटा चार्ली, इस तरह से तू अमेजन का देवता भी बन सकता है। उधर अंगारा ने अमेजन घाटी के जानवरों की पंचायत बुलाई। मैं तुम्हारे कष्टों के निवारण हेतु अंगारा द्वीप छोड़कर यहाँ आया हूँ। यहाँ शिवा का मेला सबसे बड़ा कष्ट है। शिवा का मेला? हाँ वहाँ हम हज़ारों की तादाद में काटे जाते हैं। हमारी बलि चढ़ाई जाती है। मेला तो हर बरस भरता है, मगर जानवरों की बलि पाँच बरस बाद चढ़ाई जाती है। और इस साल पांचवा साल है। यहाँ के कबीले वालों ने अभी से हमारी पकड़ धकड़ शुरू कर दी है। ठीक है, मैं तुम्हें इस कष्ट से अवश्य मुक्ति दिलाऊँगा। अंगारा गावेला कबीला पहुँचा। सरदार हुम्बालू, अब तो तुम्हारी कुंवारी लड़कियों की बलि नहीं चढ़ाई जाती। नहीं आका, सब अमन चैन है। आपने उस जादूगर शैतान का खात्मा कर दिया। क्या तुम्हारा कबीला भी शिवा के मेले में हिस्सा लेगा? हाँ हर वर्ष ले, हर वर्ष लेता है। शिवा के मेले में क्या होता है? देवता शिवा को खून चढ़ाया जाता है। हज़ारों जानवरों का खून बहता हुआ शिवा पहाड़ के अंदर जाता है। अगर आप सरदार बनकर जाएँगे तो मुझे विश्वास है कि हम अमेजन का सबसे बड़ा खिताब पा सकते हैं। सबसे बड़ा खिताब? वह क्या है?
शिवा के मेले में सभी चुने हुए सरदारों में एक ऐसा सरदार चुना जाता है जिसका कबीला सबसे पहले जानवरों की बलि चढ़ाता है, उसे महायोद्धा कहते हैं। उसकी एक प्रतियोगिता मेले में होती है और विजेता सरदार अमेजन का सबसे बड़ा और सम्मानित व्यक्ति कहलाता है। उसे शिवा के पहाड़ में जाने का अधिकार भी मिल जाता है। और मुझे विश्वास है कि आप सबसे बड़े सरदार बन सकते हैं। चलो, तुम्हारी बात मान लेते हैं। पाँच कबीलों की सरदारी के एक मुकाबले में अंगारा को भी उतार दिया गया। हुर्रे! जीत गया भाई, जीत गया। हमारा सरदार जीत गया। दूसरी ओर, नीमा सरदार, इस बार मैं तुम्हें शिवा मेले में सबसे बड़ा सरदार बना दूँगा। वहाँ पिंगालो सरदार के सामने आज तक कोई नहीं टिक सका। पिंगालो हाथी को भी उठाकर पटक देता है। भला उसके सामने मेरी क्या औकात? इस बार तुम पिंगालो को भी पछाड़ दोगे नीमा, ये मेरा सबसे बड़ा जादू होगा। अगर ऐसा हो गया तो पूरे अमेजन में तुमसे बड़ा जादूगर कोई दूसरा नहीं होगा। सारे कबीले तुम्हारे कदमों में सिर झुका देंगे और तुम शिवा पहाड़ के अंदर जा सकोगे। पहाड़ के अंदर क्या है? पहाड़ के अंदर देवता का खजाना है। देवता खुश होकर अपने भक्तों को हीरे दे देते हैं। पिंगोला के पास बहुत हीरे हैं, वह हीरे बेचता भी है। तो फिर उस खजाने के मालिक भी हम होंगे। अरे लेकिन एक बात याद रखना नीमा, अगर तुमने कभी मेरी आज्ञा का उल्लंघन किया तो इसकी सजा से मौत होगी। खोपड़ी वाले जादूगर, मैं तो तुम्हारा गुलाम हूँ। अमेजन का सबसे बड़ा सरदार बनने के बाद भी तो मैं गुलाम रहूँगा। मैं अमेजन के खूंखार रेड इंडियनों का अंगारा पर हमला करवाऊँगा। अब देखता हूँ अमेजन से कैसे बचकर जाता है। उधर अंगारा, जटायु, चार्ली बोना अमेजन में है। वह अवश्य मेरे खिलाफ कोई साजिश रचा होगा। हाँ वह प्रिंस टुम्बा की खोपड़ी लिए घूम रहा है। उसने आका को जादू से ज़िंदा करना चाहता है। और मैंने उसके क्रिय किराए पर पानी फेर दिया। अब वह बहुत गुस्से में होगा। मुश्किल तो यह है स्वामी कि हम उसे मारने का तरीका भी तो नहीं जानते। जादूगर प्रिंस टुम्बा एक वैज्ञानिक भी था। चार्ली उसका बनाया मशीनी आदमी है। वह सूर्य से एनर्जी लेकर शक्ति प्राप्त करता है। कमाल तो यह है कि उसके अंदर इंसानी भावना है और वह प्रिंस टुम्बा का गुलाम है जिसका मैंने खात्मा कर दिया था। उधर चार्ली, प्रिंस टुम्बा, मैं तुम्हें फिर से सौ बलि दूँगा और वैसा ही जादू जगा कर ज़िंदा करूँगा जैसा जादूगर कीमा ने जगाया था। और इसके लिए सबसे उपयुक्त शिवा का पहाड़ है जहाँ कोई नहीं जा सकता। रेड इंडियन अपने इस पवित्र स्थान की तरफ़ किसी को फटकने भी नहीं देते। चलो, सब शिवा मेले में चलने की तैयारी करो। जंगल के जानवरों को पकड़ लो, खतरनाक भैंसों को सवारी के लिए चुन लो। उधर पिंगोला भी तैयारी कर रहा था। इस बार भी हमारा ही झंडा बुलंद रहेगा। हम सबसे पहले जानवरों की बलि देंगे। पकड़ लो जानवरों को। और अंगारा भी। हम लोग मेले में प्यूमा, जगवार, ग्रिजनी, ग्रिजली, भालू, टपीर ऐसे जानवरों को लेकर चलेंगे। ऐ, ऐसे खतरनाक जानवरों को तो कोई नहीं ले जाता। हम ले चलेंगे, तैयारी करो। जाओ जटायु, सभी जानवरों को खबर कर दो, हमने बुलाया है। कुछ ही देर बाद सभी जानवर एकत्र हो गए। शिवा के मेले में सभी जानवर बेदर्दी से मारे जाते हैं। क्या तुम अपनी रक्षा नहीं करते? हम बंदूकों से डरते हैं। ये लोग बड़े जालिम हैं, हमारा भी शिकार कर देते हैं। संगठन में बड़ी ताकत है। इस बार तुम सब हमारे साथ शिवा मेले में चलोगे। हम चलेंगे, हम लड़ेंगे, अन्याय नहीं सहेंगे, जालिम का खात्मा कर देंगे। अंगारा देवता की जय हो जय हो।
गाबेला कबीले के साथ खूंखार जानवरों की पूरी फौज थी। पिंगोला भी चल पड़ा। हमारा झंडा सबसे ऊँचा है, झंडा झुकने ना पाए। नहीं झुकेगा नहीं झुकेगा। नीमा सरदार के साथ चार्ली भी जीतेगा भाई, जीतेगा, नीमा सरदार जीतेगा। इस तरह सभी ने कभी, सभी कबीले अलग अलग मार्गों से चलते हुए शिवा पहाड़ की ओर बढ़ रहे थे। सभी के पास अपने अपने कबीले की पताकाएँ थी। अंगारा अपने साथियों के साथ शिवा पहाड़ तक पहुँच गया। तुम सब इस पहाड़ के चारों तरफ़ फैल जाओ और पूरा इलाका घेर लो। छिपकर मेरे हुक्म का इंतज़ार करो। जो आज्ञा जटायु, तुम ऊपर आकाश से पूरे मेले पर नज़र रखो। मैं इन रेड इंडियनों को इस बार ऐसा सबक सिखाऊँगा कि कभी किसी जानवर की बलि नहीं चढ़ाएँगे। जो आज्ञा। और अंगारा सिर्फ़ आदमियों के साथ शिवा के मेले में प्रविष्ट हुआ। मैं, शिवा का सबसे बड़ा पुजारी, तुम सबका अभिवादन स्वीकार करता हूँ। तुम सातों को इन सातों भैंसों पर सवार होकर शिवा पहाड़ के साथ चक्कर लगाने हैं। जो भैंसे पर सवार होकर सात चक्कर लगाएगा, वह सबसे महायोद्धा कहलाएगा। महायोद्धा की पहली बलि चढ़ाएगा। शिवा की गुफा में अगले पाँच सालों तक से वही जा सकेगा। जैसे ही सातों सरदार भैंसों पर सवार हुए, मुकाबला शुरू! सातों सरदार शिवा पहाड़ के साथ चक्कर लगाने के लिए बढ़ चले। एक सरदार को खूंखार भैंसे ने पटक दिया। आ! मेरे बराबर में आने की कोशिश मत करो सरदार, वरना मेरी वरना तेरी मेरी जंग हो जाएगी। इस बार तो मुझे जीतना है पिंगोला, महायोद्धा मैं बनूँगा। पिंगोला ने उस सरदार पर हंटर चलाकर उसे गिरा दिया। ई! अंगारा पीछे था। क्या हार जीत का फैसला इस तरह होता है? हाँ बढ़ते सवार को ताकत से ही रोका जाता है। पिंगोला इसलिए जीतता है। पिंगोला सात चक्करों में बाकी सवारों को भी इस तरह गिरा देगा। फिर तो सातवें चक्कर में ही देखूँगा। आकाश पर जटायु का पहरा था, वह पूरे पहाड़ का दृश्य देख रहा था। हैं? उस चट्टान पर तो चार्ली छिपा है। मुकाबला जीतते ही देवता को बता दूँगा। तीसरा चक्कर। ओ कांपा सरदार, इस चक्कर में तेरा नंबर है। है? आज तक मुझ पर पहला वार किसी ने नहीं किया। तेरी ये हिम्मत। वार तो अब होगा बेटा। देख मेरे हाथ से पत्थरों का निशाना। उफ, ये पत्थर कहाँ से आ रहे हैं? पिंगोला भैंसे से गिर गया। आ! अरे तुम पिंगोला मुझे नहीं पछाड़ सकते। अब पिंगोला मुझे नहीं पछाड़ सकता। जो भी नीमा सरदार के करीब आएगा, मैं उसे पत्थरों से फोड़ दूँगा। सूर्य की रोशनी की गति से मेरे पत्थर टकराएँगे। चार्ली क्या पागल हो गया पत्थर बरसा रहा है। सातवां चक्कर। है? अंगारा? ये कहाँ से आ गया? आज तो इस पर पत्थरों की ऐसी बौछार करता हूँ कि इसे ज़िंदगी भर याद रहेगी मेरी ये मार। अब तो एक ही रह गया है। डर तो पिंगोला का ही था। इस अचानक हमले से अंगारा का बैलेंस बिगड़ गया और भैंसे पर ही पत्थर पड़े तो वह भी बैठ गया। और इस तरह तो मैं प्रतियोगिता हार जाऊँगा। मेरा भैंसा तो घायल होकर गिर पड़ा। अंगारा ने नीमा के भैंसे को हुक्म दिया। ए भैंसे रुक जा, मैं अंगारा हूँ, मेरा हुक्म मान, वही रुक जा। नीमा का भैंसा रुक गया। अबे, तुझे क्या हो गया? चल पड़ता क्यों नहीं? अब तो मैं अकेला हूँ, जरा सा फासला तो रह गया है। बेटा चार्ली, अब तेरी खैर रही, बहुत पत्थर बसा लियो तूने। हैं, नालायक तू, छोड़ मुझे। उधर मुकाबले में, अब ये भैंसा तुझे नहीं, मुझे बैठा कर ले जाएगा। चल बेटे, अब दौड़ता चल। ऐ शीबा पहाड़ के ऊपर गहरा अंधेरा मार है, गार है, जहाँ कभी सूर्य की रोशनी नहीं पहुँचती। इसे उसी गार में गिराता हूँ, नहीं तो ये मेरी पकड़ से निकल जाएगा। मैं कहता हूँ, छोड़ दे मुझे। जटायु ने गोता लगाया और अंधेरे गार की तरफ़ झुक गया। छोड़ दे मुझे। जटायु ने चार्ली को अंधेरे गार में फेंक दिया। ले, छोड़ देता हूँ। अब यह शैतान कभी भी इस अंधेरे घर से बाहर नहीं निकल पाएगा, क्योंकि इसे अंधेरे में सूर्य की रोशनी नहीं मिलेगी। स्वामी, अंगारा को एक खुशखबरी देता हूँ कि चार्ली अंधेरे घर में कैद हो गया। उधर अंगारा जीत गया था। MAHAYODDHA ANGARA, जिंदाबाद! तो चलिए दोस्तों, वीडियो का यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं अंगारा सीरीज़ की अगली कॉमिक्स, अंगारा और शीबा की जंग में। तब तक के लिए धन्यवाद।